Chopra education YouTube channel पर मैं Harsahay Chopra आपका हार्दिक स्वागत करता हूं। दोस्तों, देश में चल रहे हालात से आप पूरी तरह से वाकिफ़ हैं। आपको अपने व अपने परिवार को सेफ भी रखना है और साथ साथ neet 21 की प्रिपरेशन भी करनी है। ऐसे हालातों का सामना हम 2020 में कर चुके हैं। इस समय में हमें धैर्य से काम लेना है और मैं आपको बता दूं कि ये हालात भी ठीक हो जाएंगे और neet 21 का एग्ज़ाम भी होगा और आपका सिलेक्शन भी होगा, मगर आपको विश्वास रखना है और हमेशा पॉजिटिव सोचना है। मेरी एक बात का ध्यान रखना, ये जो आपको एग्ज़ाम के लिए तीन महीने का समय मिल रहा है, मई, जून और जुलाई, यानी कि पहले neet 21 मई में होनी थी, वो अभी एक अगस्त को होगी। तो इन तीन महीनों का सदुपयोग आप ठीक तरह से कर लेंगे तो आपको 21 में सिलेक्शन से कोई नहीं रोक सकता और आप अपने ड्रीम मेडिकल कॉलेज में एडमिशन ले ही लेंगे। अभी ये जो तीन महीने का समय बचा है ये बहुत ही इम्पोर्टेंट है। इस समय में आप इन पॉइंट्स का ध्यान रखें। सबसे पहला पॉइंट है टाइम टेबल। आपने स्टडी के लिए टाइम टेबल तैयार करना है। आप डेली हर सब्जेक्ट को टाइम दें, एक समय निर्धारित कर लें कि बायोलॉजी इतने बजे से इतने बजे तक पढ़नी है, फिजिक्स केमिस्ट्री का ये समय रहेगा। तो स्टूडेंट चाहे किसी भी एग्ज़ाम की तैयारी कर रहा हो, टाइम टेबल बनाकर पढ़ा हुआ स्टूडेंट हमेशा सफल होता है। तो किसी भी एग्ज़ाम में सफलता की कुंजी मेहनत तो है ही है, साथ में यह भी ज़रूरी है कि मेहनत करने के लिए आप अपने आप को मैनेज कैसे कर रहे हैं, ये बहुत ही इम्पोर्टेंट है। तो आप इन तीन महीनों को एक टाइम टेबल में बांध लें और उस टाइम टेबल को फॉलो करें। ध्यान रहे कि आपकी डेली स्टडी 12 से 14 आवर्स के बीच होनी चाहिए और अपने स्टडी के लिए ऐसा माहौल और जगह तैयार करें जहां आपको ज़रा भी डिस्टर्ब ना हो। आपको सिर्फ एक अगस्त का ही लक्ष्य दिखाई देना चाहिए। हम सभी अभी घर में हैं और घर में कुछ न कुछ डिस्टर्ब होता ही रहता है, तो इस डिस्टर्ब को कम करने के लिए टाइम टेबल ही आपकी हेल्प करेगा। दूसरा पॉइंट है रिवीजन। दोस्तों, नीट का सिलेबस काफ़ी बड़ा है और एक बार पूरा सिलेबस कंप्लीट करने के बाद उसका टाइम टाइम पर रिवीजन करना ज़रूरी है, क्योंकि कुछ दिन बाद में भूल जाते हैं। तो मैं समझता हूं कि आपका सिलेबस तो कंप्लीट हो चुका होगा या जल्दी ही कंप्लीट हो जाएगा, तो आप रिवीजन के लिए इस समय को मैनेज करें। आप रिवीजन के लिए नोट्स तैयार कर लें ताकि आपका समय बच जाए। नेक्स्ट पॉइंट है मॉक टेस्ट। दोस्तों, neet 21 की एग्जाम क्रैक करने के लिए आपको मॉक टेस्ट प्रैक्टिस एसेंशियल है। इसकी प्रैक्टिस आप एनटीए अभ्यास ऐप से भी कर सकते हैं, उसमें चैप्टर वाइज टेस्ट भी दिए गए हैं और फुल सिलेबस टेस्ट भी अवेलेबल हैं। तो मॉक टेस्ट से पेपर के टाइम मैनेजमेंट की प्रैक्टिस हो जाएगी आपकी।
नेक्स्ट पॉइंट है, आपको हमेशा पॉजिटिव सोचना है। मैंने ज़िंदगी में दुख और सुख का हर पल देखा है और मैं ये जान चुका हूँ कि फ्यूचर के बारे में हम बता तो नहीं सकते कि आगे क्या होगा, मगर अपने फ्यूचर को कुछ हद तक अपन जैसा बनाना चाहिए वैसा बना सकते हैं। हमारी सोच पर हमारा फ्यूचर डिपेंड करता है। अगर आपने सोच लिया कि neet 21 एक अगस्त को होगी और मेरे को क्रैक करना है तो आप अवश्य ही क्रैक करेंगे। अगर आपने इसके विपरीत में सोच लिया कि इतनी केस आ रहे हैं, neet exam तो पोस्टपोन्ड होगा या बाद में पढ़ लेंगे, अभी काफ़ी समय है, तो ऐसे आपको स्टडी में ये जो टाइम है ये समय बर्बाद होता जाएगा और फ्यूचर अंधकार में डलता जाएगा। नेक्स्ट पॉइंट है नो एक्स्ट्रा एक्टिविटी या अदर एक्टिविटी। दोस्तों neet 21 की एग्ज़ाम तक आपको जो घरेलू एक्टिविटीज़ हैं उनकी तरफ से बिल्कुल भी ध्यान नहीं देना है। जैसे घर में कोई फंक्शन है, रिश्तेदारी में कोई शादी है, ऐसा काम जो आपको स्टडी में डिस्टर्ब करे, इन सभी से दूर रहना है। एग्ज़ाम देने के बाद इन कामों के लिए आपके पास काफ़ी समय रहेगा, तो इन तीन महीनों में समय को आप पूरी तरह से स्टडी में इस्तेमाल करें। तो दोस्तों ये कुछ पॉइंट्स थे जो हमें neet 21 की एग्ज़ाम क्रैक करने में आपकी काफ़ी हेल्प करेंगे। जो मैंने ये पॉइंट्स बताए, हम सब इन पॉइंट्सों को जानते हैं मगर फिर भी फॉलो नहीं कर पाते हैं, और ये साधारण सी बातें हमें एग्ज़ाम क्रैक करने में काफ़ी हेल्पफुल साबित होती हैं। तो मन में एक विश्वास रखो, मेहनत करो और ऐसे लोगों से दूर रहो जो आपकी स्टडी में डिस्टर्ब करते हैं। आप अवश्य ही सफल होंगे। आप इस एग्जाम्पल से समझ सकते हैं कि दोस्तों पहाड़ पर चढ़ने से पहले जब आप पहाड़ की तरफ देखेंगे तो आपको बड़ा मुश्किल लगेगा, और आपने ये सोच लिया कि इतने बड़े पहाड़ पर चढ़ना मुश्किल है तो वो हकीकत में ही मुश्किल सा हो जाता है। लेकिन अगर ये सोचकर चढ़ना शुरू किया कि मेरे को इस पर चढ़ना ही है चाहे कुछ भी हो जाए, तो पहाड़ पर चढ़कर बोलेंगे कि ये तो कुछ भी नहीं था, मैं तो यूं ही डर रहा था। ऐसा ही हाल एग्जाम का है। अभी आपको ये एग्ज़ाम पहाड़ जैसा लग रहा है, लेकिन आप धीरे धीरे इसकी प्रिपरेशन करते रहेंगे, तैयारी करते रहेंगे, तो एग्ज़ाम के बाद आपको लगेगा कि मैं ऐसे ही डर रहा था, ये तो बिल्कुल कुछ भी नहीं था। तो वीडियो के अंत में यही कहना चाहूँगा, मेहनत करो, निरंतर मेहनत करो और एक टाइम टेबल बना के आप स्टडी करो, आपको अवश्य ही 21 में सफलता मिलेगी। इसी आशा और विश्वास के साथ मैं इस वीडियो को यहीं ख़त्म कर रहा हूँ। नेक्स्ट वीडियो में नई अपडेट के साथ आपसे फिर मुलाकात होगी। तब तक के लिए जय हिंद।